नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इस Video में मैं आपको YouTube Video SEO के बारे में कुछ बताने वाला हूँ, कुछ एडवांस टेक्निक के बारे में बात करूँगा जिसका यूज़ करके आप YouTube सर्च पर अपने वीडियोस को पहले नंबर पर ला सकते हैं। और आपको पता ही है कि YouTube में अगर आपका वीडियो सर्च पर पहले नंबर पर आए या फिर दूसरे नंबर पर आए तो आपके उस वीडियो को बहुत ज़्यादा व्यू मिलेगी और YouTube में जितना ज़्यादा व्यू उतना ज़्यादा पैसा है। तो दोस्तों इस Video को आप पूरा देखें, इसमें आपको कुछ एडवांस YouTube SEO के बारे में पता चलेगा। दोस्तों जैसे कि हम कोई Video बनाने का सोचते हैं तो सबसे पहले जब हम कोई टॉपिक सेलेक्ट करते हैं तो उसको कैसे सेलेक्ट करें, उसके बारे में कैसे सोचें, मैं एक एग्जांपल लेके इस Video में आपको बताने जा रहा हूँ। जैसे मैं YouTube SEO के बारे में ही एक Video बनाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं सबसे पहले YouTube के सर्च पर YouTube SEO टाइप किया है और टाइप करने के बाद जैसे ही मैंने इंटर किया तो आपके सामने देखिए ये रिज़ल्ट आ रहा है। इनमें से जो मैं देख रहा हूँ इसमें आपको कुछ डेटा को ध्यान में रखना होगा। जैसे कि फर्स्ट नंबर पर जो है माई स्मार्ट सपोर्ट, ये Video तीन मंथ पहले ही ये Video को अपलोड किया है और ये पहले नंबर पर आ रहा है। दूसरा चीज़ ध्यान देने की बात है कि इस Video का लेंथ 16 मिनट 10 सेकंड का ये Video है। तो हम लोग जो ध्यान देने वाली चीज़ है यहाँ पर, एक है आपका ये टाइम कि कितने दिन पहले ये Video अपलोड हुआ है, दूसरा कि इस Video का लेंथ, और तीसरा कि ये Video को कितने लोगों ने देखा है, मीन्स इसका व्यू। ठीक है, तो जैसे मैं देख रहा हूँ ये तीन महीने पहले हुआ है, उन्नीस हज़ार आठ सौ इक्कीस व्यू है इस पर। सेकेंड नंबर पे है थ्री ईयर और इसमें व्यू बहुत ज़्यादा है, लाखों में व्यू है। और थर्ड में मैं देख रहा हूँ तीन सप्ताह पहले ही ये Video अपलोड किया गया है, दस मिनट का Video है। तो आपके Video को रैंक पाने के लिए, YouTube सर्च पर ऊपर आने के लिए यही तीन फैक्टर को ध्यान में रखना है। मतलब अगर आप अपने Video को YouTube के सर्च के ऊपर में लाना चाहते हैं तो आपको इन Video के लेंथ से ज़्यादा लेंथ का Video बनाना होगा। मीन्स अगर आप सत्रह मिनट का Video बनाते हैं तो आप इन तीनों से आगे हो गए लेंथ के मामले में। बट अभी भी आप दो फैक्टर में पीछे हैं, जैसे ये तीन मंथ, क्योंकि आपका Video आप अपलोड करोगे तो वो नया होगा, तो वो समय के साथ साथ वो आपका Video जैसे ही पुराना होगा तो वो ऊपर पर आ जाएगा। अब तीसरा फैक्टर जो है व्यू, कि आपके Video को कितने लोगों ने देखा है। तो आपके उस Video को ज़्यादा से ज़्यादा व्यू मिले, इसके लिए कुछ टेक्निक मैं आगे बताने जा रहा हूँ इस Video में। आगे मैं बताऊँगा कि आपको उस Video को व्यू कैसे बढ़ाना है। तो आपको दो चीज़ करना होगा, एक तो आपके Video का लेंथ जो होगा वो ज़्यादा होगा, दूसरा आपको अपने Video का व्यू को बढ़ाना होगा। तो इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियोस में क्या-क्या SEO टेक्निक यूज़ करेंगे, क्या-क्या चीज़ ध्यान में रखने की ज़रूरत है YouTube SEO के लिए। कुछ एडवांस YouTube तरीकों के बारे में बताऊंगा, ऐसे फैक्टर्स जो आपके वीडियोस को रैंक देने में इम्पॉर्टेंट रोल निभाता है। और, और जैसे ही आप कोई न्यू वीडियो अपलोड करते हैं तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा व्यू मिले, उसका भी कुछ टेक्निक आपको मैं बताऊंगा, क्योंकि जब वीडियो कोई देखेगा, ज़्यादा व्यू मिलेगा, आपका वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा जाएगा, तभी उसको रैंक मिलेगा। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं YouTube के SEO के बारे में। तो YouTube के SEO में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है YouTube के वीडियो का टाइटल। YouTube के वीडियो के टाइटल से ही आपका वीडियो का कंटेंट डिसाइड किया जाता है। YouTube आपके वीडियो के कंटेंट को समझता है आपके टाइटल से और उसको और आपके वीडियो को दूसरे चैनल्स के सजेशन, वीडियो सजेशन पर सजेस्ट करता है। तो अपने वीडियो के टाइटल में सबसे इम्पॉर्टेंट कीवर्ड को सबसे पहले डालें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ YouTube SEO, तो मैं YouTube SEO को सबसे पहले डालूंगा मेरे टाइटल में और उसके बाद मैं कुछ मीनिंगफुल सेंटेंस उस टाइटल में डाल दूंगा। और एक इंपॉर्टेंट बात, जब आप अपने वीडियो के टाइटल डिसाइड करते हैं, सोचते हैं कि क्या होना चाहिए, तो उसको सोचने से पहले आप एक टेक्निक का यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप YouTube पर सर्च कीजिए आपका मेन कंटेंट, जैसे मैं YouTube SEO को सर्च करता हूँ YouTube सर्च पर, और जो मैं रिज़ल्ट देख रहा हूँ, इन रिज़ल्ट से भी आप अपना टाइटल सोच सकते हैं कि कौन से कीवर्ड्स को कहाँ रखा जाए। आइडिया ले सकते हैं आप कि कौन सा टाइटल बेस्ट होगा आपके लिए। आप बिल्कुल सेम टाइटल ना डाल दें, थोड़ा टाइटल डिफरेंट हो तो अच्छा है, पर आप यहाँ से आइडिया ले सकते हैं कि कैसे ये लोग अपना वीडियो को टाइटल को कैसे सेलेक्ट किया है, इसका हेल्प ले सकते हैं आप। सेकंड जो है लॉन्ग वीडियो। मैंने पहले ही बताया कि YouTube किसी लॉन्ग वीडियो को शॉर्ट वीडियो से ज़्यादा रैंक देता है, ज़्यादा प्रेफर करता है। तो अगर आपका वीडियो का लेंथ जितना ज़्यादा होगा, YouTube उस वीडियो को ज़्यादा प्रेफर करेगा। अगर आपके वीडियोस को रैंक पाना है, जल्दी रैंक पाना है, तो आप लॉन्ग वीडियोस बनाएं। और लॉन्ग वीडियोस बनाने का एक और फ़ायदा है, YouTube किसी वीडियो को जो रैंक देता है उसका फंडा यही है कि कोई, कोई व्यूअर जब आपका वीडियो को देखता है तो वो कितना मिनट आपका वीडियो को देखता है, जिसको कि ऑडियंस रिटेंशन कहा जाता है। ऑडियंस रिटेंशन का मतलब है कि आपका वीडियो को कितना देरी देखा गया है, कितना मिनट देखा गया, और जितना ज़्यादा देखा जाएगा आपका वीडियो को, जिसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट होता है, ऑडियो रिटेंशन में दो चीज़ इंपॉर्टेंट होता है। एक आपका video watch time in minute, मतलब कि आपका वीडियो को कितना मिनट देखा गया है, टोटल जो मिनट होता है। मान लीजिए कोई व्यूअर आपका वीडियो को दो मिनट देखे, कोई चार मिनट देखे, कोई हो सकता पूरा वीडियो को देखे। इस तरीके से जो टोटल मिनट्स होता है वो इम्पोर्टेंट फैक्टर है आपके वीडियो को रैंक दिलाने के लिए कि टोटल कितना मिनट उस वीडियो को देखा गया है। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आपका वीडियो का व्यू ड्यूरेशन, मतलब कि आपका वीडियो को कितना समय तक एवरेज देखा जा रहा है। अगर आपका वीडियो को पूरा देखा जा रहा है कंप्लीट, तो वो बहुत ही अच्छा है यूट्यूब में रैंक पाने के लिए। लेकिन जनरली व्यूअर पूरा वीडियो देखते नहीं है, कोई दो ही मिनट देखता है, कोई चार मिनट देखता है। तो परसेंटेज में देखा जाता है सिक्सटी परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट भी वीडियो अगर कोई देख लेता है तो वो अच्छा माना जाता है। उससे आपको रैंक मिलेगा यूट्यूब में और आपका वीडियो ऊपर के लिस्ट में आएंगे। अब है कि आप एक वीडियो सोचो बना लिए, अब वीडियो को बना लेने के बाद आप अपलोड किए, अब आपका काम है कि उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर के पास भेजना ताकि आपके वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, तभी जाके आपका वीडियो का वॉच टाइम मिनट बढ़ेगा। क्योंकि यूट्यूब का सिंपल फंडा है, more views gives higher ranking, मतलब जितना ज़्यादा व्यूज़ आपके वीडियो को मिलेंगे आपका वीडियो को रैंकिंग भी उतना ज़्यादा मिलेगा। मोर व्यूज़ का मतलब ऐसा नहीं कि कोई आपका वीडियो को बस ओपन किया और बंद कर दिया, मतलब आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मिनट्स देखा जाए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है टैक्स। यूट्यूब में टैक्स का दो काम होता है। पहला, यूट्यूब आपके वीडियोस को ना ही देखता है ना ही पढ़ता है, वो आपके वीडियोस के कंटेंट को उसके टाइटल और उसके टैक्स से और उसके डिस्क्रिप्शन से समझता है और उसी के अकॉर्डिंग वो आपके वीडियो पर ऐड डालता है। तो टैक्स का दो काम है। पहला काम है कि आपके वीडियोस के कंटेंट को समझता है यूट्यूब आपके टैक्स के हेल्प से, और दूसरा है वीडियो सजेशन। जो आप देखते हैं जब आप कोई वीडियो को ओपन करते हैं, उसे प्ले करते हैं, तो राइट साइड में कुछ वीडियो सजेशन होता है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये रहा, ये वीडियो को मैंने ओपन किया, ये जो आप राइट साइड पर देख रहे हैं ये सारा वीडियोस, ये सारा वीडियो जो सजेस्ट किया जा रहा है ये आपका टैक्स के हेल्प से और आपके टाइटल के हेल्प से, डिस्क्रिप्शन से भी वर्ड सेलेक्ट किया जाता है। तो अगर हम मोटा मोटी समझे तो आपके टाइटल, आपके टैक्स और आपके डिस्क्रिप्शन के जो वर्ड्स हैं, जो कीवर्ड्स हैं, उसी के हेल्प से आपका ये राइट साइड का जो वीडियो सजेशन आप देख रहे हैं वो आता है। आप जिस तरीके का कीवर्ड्स अपने टाइटल पर, अपने डिस्क्रिप्शन पर, अपने टैग्स पर डालेंगे, उसी तरीके का वीडियो सजेशन आपके राइट साइड पर शो होगा। आप जो टैग्स डालेंगे, अगर आपका टैग्स किसी और वीडियो के टैग्स से मैच करे तो जब कोई बंदा उस वीडियो को प्ले करे तो आपका वीडियो राइट साइड पर सजेस्ट किया जाएगा।
जिससे आपको व्यूज़ मिलेंगे। तो टैग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इस Video को पूरा देखिए, मैं आगे मैं बताने वाला हूँ कि कैसे आप बेस्ट टैग्स अपने वीडियोस के लिए फाइंड कर सकते हैं। तीन तरीका मैं बताऊंगा बेस्ट टैग्स पाने के लिए। ये टैग्स के तीन टेक्निक्स आपके वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा सजेशन लिस्ट पर शो करेगा, इसलिए इस Video को आप पूरा देखें। आपके वीडियोस को रैंक पाने के लिए सोशल एंगेजमेंट भी ज़रूरी है। आपके Video को जितना ज़्यादा फेसबुक और अदर सोशल नेटवर्किंग साइट पर शेयर किया जाएगा तो आपका Video YouTube के सर्च पर ऊपर में आने लगेगा। और जो आप ये देख रहे हैं लाइक और लाइक थम्स, ये लाइक और डिसलाइक भी आपके Video को रैंक दिलाने में हेल्प करता है। तो जितना ज़्यादा लाइक पड़े आपके Video पे, आपके Video के लिए वो उतना ज़्यादा अच्छा है। और लास्ट है डिस्क्रिप्शन, मैंने ऑलरेडी बोल ही चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन का डिस्क्रिप्शन का भी वही काम है वीडियो सजेशन पर। तो ये मोटा मोटी YouTube का SEO फैक्टर है। एक बार मैं फिर से रिकॉल कर देता हूँ जो YouTube के मेन SEO फैक्टर है। तो पहला है आपका वीडियो टाइटल, दूसरा है Video का लेंथ, तीसरा है आपका Video का ऑडियंस रिटेंशन, जिसमें मैंने कहा मोर व्यूज़ हायर रैंकिंग, तो ऑडियो रिटेंशन हो गया, उसमें आपका ऑडियो रिटेंशन में आपका video watch time in minutes और वीडियो व्यू ड्यूरेशन। और टैग्स का दो काम है, टैग्स का वीडियो सजेशन के लिए और Video को कंटेंट को पहचानने के लिए, और डिस्क्रिप्शन का भी Video को कंटेंट को पहचानने के लिए। तो ये सारा आपका YouTube का SEO फैक्टर है। अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि ऑडियंस रिटेंशन को कैसे बढ़ा सके, मतलब कि वीडियो वॉच टाइम कैसे बढ़े, वीडियो व्यू ड्यूरेशन कैसे बढ़े, ऐसा क्या करे कि आपके व्यूअर आपके Video को पूरा देखे, पूरा नहीं भी तो ज़्यादा से ज़्यादा देखे, जिससे आपका वीडियो वॉच टाइम मिनट बढ़े। तो इसका सिंपल फंडा है कि आपका Video इंटरेस्टिंग होना चाहिए, उसमें अच्छा कंटेंट होना चाहिए और यूजफुल कंटेंट होना चाहिए जो लोगों को जानना है, तभी वो Video को लोग पूरा देखेंगे। सपोज कीजिए आप एक Video बना लिए, उसे अपलोड कर दिए, अब स्टार्टिंग में क्योंकि बहुत ज़्यादा व्यू मिलने वाला नहीं है, तो स्टार्टिंग में एक Video को व्यू दिलाने के लिए मैं आपको कुछ टेक्निक्स बता रहा हूँ। तो पहला है जो सिंपल है, आप सब जानते हैं, सोशल नेटवर्किंग। जब भी आप कोई Video बनाएं उसको हर एक सोशल नेटवर्किंग साइट पर शेयर करें, फेसबुक पर, ट्विटर पर। मैं एक दो सोशल बुकमार्किंग साइट के बारे में भी बताता हूँ आपको, जैसे रेडिट डॉट कॉम, आप वहाँ पर भी अपने Video को शेयर कर सकते हैं, या फिर स्टम्बल अपन, आप वहाँ पर अपना Video को शेयर कर सकते हैं। तो जब भी आप एक Video बनाते आप अपने वीडियोस को वहाँ पर बार-बार शेयर करें, सिर्फ एक बार नहीं, हो सके आप बार-बार हर दिन अपने Video को शेयर करें। दूसरा तरीका है कोरा डॉट कॉम। कोरा डॉट कॉम एक क्वेश्चन आंसर साइट है जहां पर आप अपने Video के टॉपिक के हिसाब से क्वेश्चन सर्च करें और सर्च कर कर वहां पर आंसर करने का ऑप्शन है, आप वहां आंसर कीजिए और अपने Video का लिंक को वहां शेयर कीजिए, इससे आपको व्यूज़ मिलेगा। मैं करके बताता हूं आपको। ये रहा कोरा डॉट कॉम को मैंने ओपन किया।
ये रहा। यहाँ पर आप अपने कंटेंट के हिसाब से कोई भी चीज़ सर्च कर सकते हैं। मैं YouTube SEO के बारे में ही सर्च करता हूँ। ये हो गया। देखिए, ये सारा क्वेश्चंस है जो YouTube SEO से रिलेटेड क्वेश्चंस है। आप चाहे तो सारे को ओपन कर कर वहाँ पर आंसर कर सकते हैं। तो मैं एक पर आंसर करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर क्लिक कीजिए, यह आंसर, यहाँ पर आप अपना आंसर लिख लीजिए और आप अपने वीडियो के यूआरएल को कॉपी करके अपने आंसर के नीचे में पेस्ट कीजिए और सबमिट कर दीजिए अपना आंसर। ये हो गया मेरा आंसर सबमिट। तो जब भी कोई विजिटर गूगल सर्च के थ्रू जब कोरा डॉट कॉम पर इस क्वेश्चन को खोलेगा तो आपके वीडियो को वो देख सकता है, आपको व्यूज़ मिलेगा। हाँ, आंसर थोड़ा बड़ा लिखना, ज़्यादा ना तो कोरा डॉट कॉम डिलीट कर देगा आपका आंसर को। तीसरा तरीका है वीडियो सजेशन। मैंने पहले ही बोला कि जब आप कोई नया वीडियो अपलोड करते हैं और YouTube में नया नया शुरुआत करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा व्यूज़ नहीं मिलने वाला, ना ही आपके चैनल को कोई जानता है और ना ही यूट्यूब सर्च के थ्रू आपका वीडियो को कोई जानने वाला, क्योंकि यूट्यूब सर्च पर हायर रैंकिंग वीडियोज़ ही पहले आते हैं तो आपका वीडियो नहीं आएगा। तो स्टार्टिंग में आपको यूट्यूब का वीडियो सजेशन ही हेल्प करेगा। तो यूट्यूब का वीडियो सजेशन का पूरी तरीके से फ़ायदा उठाए। इसमें मैं आपको दो टेक्निक बता रहा हूँ। जब आपका वीडियो यूट्यूब के राइट साइड पर जो वीडियो सजेशन आता है उस पर शो करे तो आप उस पर पहला इतना अट्रैक्टिव थंबनेल डालें कि आपका व्यूअर उस थंबनेल को देखकर क्लिक करने पे मजबूर हो जाए। इसमें आपको दो चीज़ करना होगा, एक आपका टाइटल सेलेक्ट करने में और दूसरा आपका थंबनेल सेलेक्ट करने में। थंबनेल आपको थोड़ा दिमाग लगा के डालना होगा, या फिर आप YouTube पर सर्च करके देख सकते हैं, बहुत सारे यूज़र ऐसे अट्रैक्टिव थंबनेल डालते हैं कि आप उसको देखेंगे तो आपको क्लिक करने का मन करेगा। साथ ही साथ टाइटल भी वैसा ही होता है। आपका वीडियो का टाइटल आप ऐसा डालें कि कोई उसको पढ़े तो बस क्लिक कर दे आपके वीडियोस को। तो इसे क्लिकबेट कहते हैं। जो थंबनेल का जो ये टेक्निक है इसे क्लिकबेट कहते हैं। क्लिकबेट का मतलब ऐसा पिक्चर, ऐसा टाइटल हो कि कोई उसे देखे और क्लिक करने पे मजबूर हो जाए। तो इस टेक्निक का यूज़ करके आप YouTube का वीडियो सजेशन का पूरी तरीके से फ़ायदा उठाएं। और एक तरीका है अच्छे टैग्स डालना। आप अपने वीडियोस में अच्छे टैग्स डालेंगे तभी आपका वीडियो सजेस्ट लिस्ट पर आएगा। और जब सजेस्ट लिस्ट पर आएगा आपका वीडियो और आप बहुत ही अट्रैक्टिव थंबनेल और टाइटल डालेंगे तो यूज़र ज़रूर उस पर क्लिक करेगा और आपको स्टार्टिंग में व्यू मिल जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूं कि टैग्स डालने का बेस्ट तरीका क्या है। तो मैं दो तीन तरीका बता रहा हूं आपको। पहले तो आप अपने वीडियो के कंटेंट के हिसाब से जो आपका मेन कीवर्ड है उसको यूट्यूब पर सर्च कीजिए।
मैं करके बताता हूँ। जैसे मैं यही YouTube SEO को एग्जांपल लेता हूँ। मैं YouTube SEO सर्च किया, ये रहा रिजल्ट। ये जो रिजल्ट देख रहे हैं इसमें से आप फर्स्ट थ्री या फोर रिजल्ट को ओपन कीजिए और ये जो फोर वीडियो को आप फाइव भी ले सकते हैं। इसको ओपन करने के बाद आप इसमें से टैग्स देखिए कि कौन-कौन सा टैग्स बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कमाल का है, और आप उस टैग्स को अपने वीडियोस के टैग्स में यूज़ कीजिए। ये सारे वीडियोस जो इतना सारा व्यूज़ ले चुका है, ये कैसे कैसे टैग्स डाले हैं उससे आपको आइडिया मिल जाएगा और आप उसी में से कुछ अच्छे अच्छे टैग्स सेलेक्ट करके अपने वीडियोस पर डाल दें। पहला तरीका हो गया। दूसरा तरीका, आप अपने मेन टारगेट कीवर्ड को गूगल सर्च पर सर्च कीजिए। मैं करके बताता हूँ। मैं YouTube SEO को गूगल पर सर्च करता हूँ और सर्च करने पर आप देखेंगे कि गूगल के नीचे में, बिल्कुल नीचे आ जाइए और ये नीचे में ये देखिए, यहाँ पर आप देखते हैं बहुत सारा कीवर्ड सजेशन गूगल आपको देता है। आप ये जो कीवर्ड सजेशन है यहाँ से भी अच्छे अच्छे टैग्स जो आपको लगता है ये आपका काम का है उसे कॉपी करके अपने वीडियोस पर डाल सकते हैं। और तीसरा तरीका है, आप YouTube पर जब अपना मेन कीवर्ड को सर्च किए थे उसमें से जो आप चार वीडियो को ओपन किए थे या पांच भी ओपन कर सकते हैं, तो उस वीडियो को ओपन करने पर जो आप राइट साइड पर सजेशन लिस्ट देखते हैं उस सजेशन लिस्ट में से भी आप चार पांच वीडियो को ओपन करके उसमें से भी टैग्स ले सकते हैं। क्योंकि जब आप उस वीडियोस को ओपन किए हैं तो एक दूसरा वीडियो सजेस्ट लिस्ट में शो कर रहा है, तो वो ऐसा कौन सा कीवर्ड्स डाला है कि उसका वीडियो सजेस्ट लिस्ट पर आ रहा है, तो आप भी वो कीवर्ड को अपने वीडियो पर यूज़ करें तो आपका वीडियो भी हो सकता है उस वीडियो को ओपन करने पर सजेस्ट लिस्ट पर आए और आपको व्यूज़ मिले। तो अपने वीडियोस पर बेस्ट टैग्स डालने का ये तीन तरीका को आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट तरीका है यूट्यूब का फीचर्ड कंटेंट। यूट्यूब का फीचर्ड कंटेंट आप कैसे ऑन कर सकते हैं और इसका क्या फ़ायदा है, चलिए आपको बताते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप अपने चैनल पर जाएं और ये लेफ्ट साइड पर जो देख रहे हैं आप माय चैनल, माय चैनल पर क्लिक कीजिए। माय चैनल पर क्लिक करने के बाद ये जो आप देख रहे हैं अपने चैनल के ऊपर पर वीडियो मैनेजर, वीडियो मैनेजर पर क्लिक कीजिए। ये लेफ्ट साइड पर चैनल, इस पर आप क्लिक कीजिए और ये नीचे पर फीचर्ड कंटेंट, इस पर क्लिक कीजिए। ये ब्लू बटन फीचर्ड कंटेंट पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप चूज़ अ वीडियो और प्लेलिस्ट, इस चेक बॉक्स पर आप क्लिक कीजिए। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ से कोई भी एक वीडियो को आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं इस वीडियो को सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद नीचे पर सेव बटन पर क्लिक कर दीजिए।
ये आपका वीडियो यहाँ सिलेक्ट हो गया। यहाँ पर आप कस्टमाइज स्टार्ट टाइम को सिलेक्ट कर लीजिए, डेढ़ मिनट रहने दीजिए और अपडेट बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप क्लिक करते हैं आपका ये वीडियो यहाँ पर सिलेक्ट हो गया। अब इसका फ़ायदा यही है, आपने जिस वीडियो को यहाँ पर सिलेक्ट किया है ये वीडियो आपके सारे वीडियोस पर सजेस्ट किया जाएगा डेढ़ मिनट के बाद कि ये सिलेक्टेड वीडियो को भी आप देखें। तो जब भी आप कोई नया वीडियो अपलोड करते हैं उसे यहाँ पर डाल दीजिए। अब ये नीचे चैनल ऐड, चलिए इसको भी स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप और यहाँ से आप कोई भी एक वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिए। ध्यान रहे वो वीडियो दो मिनट से कम होना चाहिए, वरना यहाँ सिलेक्ट नहीं होगा। तो मैं ऐसे सिलेक्ट करता हूँ, तो मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ और नीचे सेव बटन पर क्लिक कर दीजिए। इसका फ़ायदा यही है कि YouTube आपके इस चैनल को प्रमोट करेगा और आपको सब्सक्राइबर मिलेंगे।